Namaste Bharat, आप सभी का स्वागत है PK Garden में। तो फ्रेंड्स, आज का जो वीडियो है गुलाब है। गुलाब के प्रूनिंग से पहले जो हमारे गुलाब पे काम करने होते हैं उसके बारे में बात है। अब फ्रेंड्स, एक छोटी सी बात ये है कि लगभग हम देख रहे हैं जो हमको जानकारियाँ मिल रही हैं, अक्सर क्या हुआ, जो भी लोग देखते हैं उसको तुरंत करना चालू कर देते हैं। मतलब ये गुलाब में होड़ लगी होती है, आज हम ये कट किए तो सारे लोग कट करना चालू कर देते हैं। उसकी लॉजिक को नहीं समझ पाते हैं, उसके विचार को नहीं समझ पाते हैं। और क्या है आपके प्लांट है, आपका वेदर वैसा है या नहीं है, वो कुछ भी वो लोग समझ नहीं पाते हैं। सब लोग लगाते हैं कैंची और भमोड़ देते हैं पूरे प्लांट को। तो ये सब सारी थोड़ी सी डाउट है और उसके बारे में ये हम इंफॉर्मेशन वीडियोस बना रहे हैं ताकि आपको नॉलेज हो सके। और दूसरी बात ये है कि इस समय सब लोग प्रूनिंग लगभग कर रहे हैं अपने अपने एरिया में और नतीजा इस तरह से डाईबैक भी उनको सामना करने को मिल रहा है। ये सारे डाईबैक का शिकार हो रहे हैं लोग, सब लोग हो रहे हैं, मेरे भी डाईबैक कर रहे हैं, ऐसा नहीं कि मेरे डाईबैक नहीं कर रहे हैं। तो उसके बारे में हम चर्चा करेंगे इसको कैसे है। आप एक चीज़ को गांठ बांध के रख लीजिए। अब मैं इतने महीने से देखते होंगे PK Garden रूट पे लगातार काम कर रहा था और ट्राइकोडर्मा और माइकोराइजा वगैरह हम डाले थे इस प्लांट में भी, आप देखे भी होंगे। और ये हमारा डोरमेंसी वाली प्लांट थी, वहाँ पे रखा हुआ है। तो ये चीज़ है फ्रेंड्स। और देखिए, आप प्लांट को 10 दिन आगे बढ़ा करके आप कर सकते हैं ट्रिमिंग और चाहे प्रूनिंग। प्रूनिंग की पहले बात मैं आपको क्लियर कर दूं कि बहुत ऐसे प्लांट हैं जो आप लोगों को, मुझे नहीं लगता है कि वो प्रूनिंग करने की आवश्यकताएं होती है। प्रूनिंग एक ऐसा अच्छा चीज़ है और उतना ही मतलब बेकार चीज़ है गुलाब के लिए। सब लोग अपने पकड़ते हैं और काट देते हैं। एक बार प्लांट अगर कट गया तो उठने का नाम भी नहीं लेता है। इस बात को आप पहले समझ लीजिए कि क्या करना है। तीन साल के ऊपर की जो प्लांट होती है या इस तरह के मोटे मोटे स्टेम वाली जो प्लांट हो जाती हैं, जैसे बहुत ऐसी आईडी होती हैं, उसी की हम लोग प्रूनिंग कर सकते हैं। प्रूनिंग के नाम डिक्शनरी शब्द में अलग है और ट्रिमिंग का नाम अलग है। इस चीज़ को, कॉन्सेप्ट को क्लियर कीजिए। और दूसरी फ्रेंड्स ये है कि हम कुछ उपाय आपको बताने जा रहे हैं, उस उपाय को आपको अमल करना होगा जो अक्सर लोग गलती किए हैं। अभी बहुत लोग नवंबर में प्रूनिंग करेंगे, उसके लिए ये वीडियोज़ है। प्रूनिंग या ट्रिमिंग, आप अक्सर ट्रिमिंग कीजिए और प्रूनिंग का मतलब अपने कॉन्सेप्ट अपने दिमाग से हटा दीजिए। इस तरह का ब्रांच हो तो आप प्रूनिंग कर सकते हैं। सबसे पहले हमको रेड एम एल गोल्ड लेना है और रेड एम एल गोल्ड जो है ये सिंजेंटा कंपनी बनाती है इसको। बहुत अच्छा ये फंगिसाइड है और ये रूट का में अच्छा काम करता है। हमको पाँच दिन पहले ट्रिमिंग के, प्रूनिंग के पाँच दिन पहले अपने रूट बॉल में ड्रिंच करेंगे ह्यूमिक एसिड मिला करके, ठीक है। उसके दस दिन पहले से हमने ब्लड ब्रेकिंग वगैरह भी इतना बताया था आपसे। दस दिन पहले से बारह इकसठ तेरह चालीस तेरह देंगे ताकि रूट कम से कम अच्छे ग्रोथ हो जाए। ह्यूमिक एसिड सीवीड ये सब दे करके रूट को हम ग्रोथ करा लेंगे। ये पहले करना है आपको, या तो अभी से ही कर लीजिए इसको अगर जो प्रूनिंग ट्रिमिंग नहीं किए हैं। उसके बाद पाँच दिन पहले आपको क्या करना है कि इसमें जो है ड्रिंच करना है। उसके बाद प्रूनिंग से ठीक 24 घंटे पहले, ट्रिमिंग से 24 घंटे पहले आपको कॉन्फिडोर या रोगर बहुत अच्छा काम करता है माइट्स और थ्रिप्स पे। इसमें अच्छे से डोज थोड़ी बढ़ा करके पूरी स्टिकर लगा अच्छे से इसको स्प्रे लगा देना है ताकि आपकी प्लांट जो है वो अंडे जो भी इसमें थ्रिप्स माइट्स के छोड़े रहते हैं वो अंडे को हटा सके। उसके बाद पत्ती को अगर आपका जो नए पत्ती है उसको रखेंगे और हटा करके उसके बाद ट्रिमिंग प्रूनिंग करेंगे, ठीक, प्रूनिंग तो हो जाएगी, ट्रिमिंग भी हो जाएगी। इसके बाद ही सारे लोग गलती कर रहे हैं जिसका नतीजा इस तरह से डाइबैक लेना चालू कर रहा है। ये मैंने सीखने के लिए ही, समझने के लिए इस चीज़ को किया। उसके बाद आपको पानी जो है बिल्कुल सावरिंग करना है, सिर्फ फुहारे देना है, इस पर पानी नहीं चाहिए, बस मीडिया बस हल्का सा मॉइस्चर रहना चाहिए। ये डाइबैक का सबसे बड़ा कारण है। उसके बाद सात दिन जैसे हो जाएगा फिर ह्यूमिक एसिड और रेड एम एल गोल्ड को ड्रिंच करेंगे, फिर इक्कीस दिन बाद ड्रिंच करेंगे, यानी सात सात दिन पे जो है हम ड्रिंच करेंगे इसका। पाँच दिन पहले करेंगे, उसके बाद से 24 घंटे पहले जो है हम कॉन्फिडोर या रोगर का स्प्रे करेंगे, एक एम एल डेढ़ एम एल पर लीटर के हिसाब से हार्ड होती है। और इस तरह के पत्ते आ जाएंगे आपके, ठीक, तब थोड़ा थोड़ा पानी को बढ़ाना स्टार्ट करेंगे, सावरिंग पे ही रखेंगे इसको, ठीक है। दूसरी चीज़ फ्रेंड्स ये है, ये बहुत बड़ा लॉजिक और बहुत बड़ा ये लोग गलती कर रहे हैं, ड्रिंच मारना चालू कर रहे हैं। और इसी दौरान जो है आपको लगभग जब तक इतने पे पत्ती आपके ना आए तब तक आपको ओरिजिनल वेस्ट डिकम्पोजर का पानी मैंने बताया था, जब मीडिया सूख जाए तो आपको आठ बजे के आसपास में, यानी मॉर्निंग जब धूप अच्छी हो जाए तो जो मॉइस्चर करना है उसके जो है ओरिजिनल वेस्ट डिकम्पोजर के 10 लीटर पानी में आपको तीन तीन लीटर मिला करके, यानी सात लीटर पानी और तीन लीटर वेस्ट डिकम्पोजर मिला करके इसको हल्का सा ड्रिंच करना है इसमें, मतलब मीडिया मॉइस्चर रहना चाहिए, सूखा नहीं रहना चाहिए। और ये कारण होता है रूट नहीं बनने के कारण ये होता है ओवर वाटरिंग की वजह से इस तरह से ये डाइबैक लेना चालू करता है। और इस तरह से अगर पत्ती निकले, यहाँ तक अगर पत्ती निकले, कॉन्फिडोर का का स्प्रे हम लगाते रहेंगे इसको तीन तीन दिन पे ज़ीरो पॉइंट फाइव एम एल मैंने पहले भी वीडियोज़ में बताया था, ये इंफॉर्मेशन वीडियो था। और जब इस तरह से नोड एक्टिव हो गया, इस तरह से होने लगे तो थोड़ी के पानी को हम हल्के से बढ़ाएंगे और जब इस तरह से आ जाएंगे पत्ती और थोड़ा बहुत हल्का फुटाव अगर इस तरह से लेने लगे तब आपको बारह इकसठ देना है। मैंने पिछला वीडियो आप जा कर के देख लीजिएगा। और तेरह चालीस तेरह देना है, उन्नीस उन्नीस पे करना है ताकि इस नोड को ऊपर की तरफ ले जाए।
और उसके बाद एक हम फीडिंग और हम देने वाले हैं। तो इस प्रक्रिया को आपको करना है। और दूसरी फ्रेंड्स, एक बहुत ही इंपॉर्टेंट बात मैं बोलने जा रहा हूँ कि सब लोग आजकल जो भी वीडियोस देख रहे हैं, ये मेरा अपना खुद का एक्सपीरियंस है और अपना तरीका है, हो सकता है कि ये बात हमारी सबको बुरी लगेगी। सब लोग बताते हैं कि फ्रेंड इस तरह का जो प्लांट है आपके, ऐसे ये लोग बोलते हैं कि इस तरह का स्टेम रखिए, बाकी सारे स्टेम को काट के हटा दीजिए। तो फ्रेंड्स एक बात जान जाइए, आपको कंपटीशन में जाना नहीं है, घर के लिए फूल खिलाना है, अपने लिए फूल खिलाना है। और आपका प्लांट ट्रिमिंग और प्रूनिंग के लिए रेडी हुआ है कि नहीं, रूट उसके नीचे बने कि नहीं, इसकी पहचान ये आपको देखना पड़ेगा। ये मेरे डोरमेंसी वाली प्लांट थी, मैं अभी तक इसकी प्रूनिंग ट्रिमिंग नहीं किया हूँ। अगर इस तरह से नोड आपका एक्टिव होने लगे, इस तरह से फुटाव अगर आने लगे, तो समझ जाइए कि नीचे रूट जो है वाइट रूट डेवलप हो गया अभी, और वाइट रूट थोड़ी सी हम फीडिंग इसमें करेंगे वैसे इसमें, और इसमें इसके बाद से जो है इसको हम ट्रिमिंग करेंगे इसको। और ये हम बात बता रहे थे आपसे कि इस तरह का स्टेम हो, इस तरह का क्रॉस करता है इस तरह का, तो फ्रेंड्स एक बात क्लियर कीजिए, ये आज स्टेम पतला है, ये दो महीने चार महीने बाद तो ये मोटे होंगे ना। अगर हम सारे इसी को रखें, सारे को ऐसे मैं हटा दूं तो फिर आप फूल किस में खिलाएंगे। इस कॉन्सेप्ट को आप समझिए, ये लॉजिक ये सही है कि हम मोटे स्टेम लेंगे तो मोटे मोटे ब्रांचेज यहाँ से बेसल जब देगा, ये नोड खुलेंगे तो स्टेम मोटे निकलेंगे, ये बात सही है। और पतले निकलेंगे तो पतले निकलेंगे, इसमें कोई दूराय नहीं है। लेकिन हम अपने प्लांट को अगर बूसी की तरफ ले जाना चाहते हैं तो इस सारे स्टेम अगर हम काट देंगे तो फ्लावरिंग कहाँ लेंगे हम। तो जैसे कि मान लीजिए इस तरह के ब्रांच टकरा रहे हैं, इस तरह की छोटी छोटी पतली पतली ब्रांच ब्रांच हम काट सकते हैं, जैसे ये सब हम काट कर देंगे, लेकिन हम इसको कम से कम रखेंगे। इस तरह के थिकनेस वाली ब्रांच को हम लोग रखेंगे, बाकी हम लोग ये सब जो टकरा रहे हैं ये सारे हम इसको काट सकते हैं। लेकिन इस चीज़ को आप समझिए कि हाँ इस तरह का स्टेम अगर हो रहे हैं, एग्जाम्पल में एक और प्लांट मैं दिखा रहा हूँ, यहाँ पे एक प्लांट है, ठीक है। अब इसमें देखिए आप इस तरह का ब्रांचेज हैं, तो इसको मैं थोड़ा इस ये सबको काटूंगा, ये सबको मैं काट दूंगा यहाँ पे, लेकिन ये सबको मैं रहने दूंगा ताकि कल तो जा कर के ये मोटा होगा ना। ये देखिए आज पतला है, कल ये मोटा होगा। सेप हम देंगे प्लांट को, सेप कैसे देना है उस पर भी हमारी तैयारी चल रही है, जल्द वीडियो उसकी भी हम ला देंगे। जैसे कि एग्जांपल है, मैंने इसकी ट्रिमिंग किया था, आप ये देख लीजिए, मैंने यहाँ से कट किया, सब पे नोड एक्टिव हो गए, और यहाँ के यहाँ से मैंने इसको रख दिया ताकि धीरे धीरे ये ब्रांच भी मोटे होंगे, जब इसके एज होंगे तो कुछ तो मोटे होंगे, अरे एक साल बाद हो जाएंगे लेकिन होंगे तो। हम सारे प्लांट को अगर कटाई छटाई कर देंगे तो फिर हम फूल किस में खिलाएंगे। तो ये अपने दिमाग में इस चीज़ को बैठाइए, ये अपना मेरा खुद का एक सोच है, और ये आप सोच को अगर अच्छा लगे तो पालन कीजिएगा, नहीं तो कोई बात नहीं है। हमको कोई कंपटीशन शो में तो जाना नहीं है कि हमको सौ फूल खिलाने हैं इसमें तो हम कट लगाएं कैंची कट कर दिए। तो कट करने का भी एक लॉजिक होता है, ऐसा नहीं है कि आप इस तरह के अगर टहनी हो तो आप ब्लेड्स के भी मदद से ले सकते हैं, ज़रूरी नहीं कि प्रूनर से ही कट करें आप, बहुत अच्छा कट हो सकता है इस तरह के इतने तक ब्रांच ब्लेड से अच्छे से कट हो जाएंगे।
तो ये मेरा सोच विचार था और ट्रिमिंग अभी मैं रुक, रुका हूँ, चूँकि मैं रूट पे काम कर रहा हूँ, बिना रूट पे काम किए हुए लोग कैंची लगा रहे हैं और उड़ा दे रहे हैं। इस कॉन्सेप्ट को क्लियर कीजिए। डाइबैक बहुत पौधा मार रहा है, डाइबैक का सेंडर मीडिया में ही लॉजिक यही है कि रूट नहीं बनता है, और रूट बनने के लिए मैं लगातार, मैं पिछले कई महीने से मैं वीडियोस दे रहा हूँ, फीडिंग दे रहा हूँ, समझा रहा हूँ। और ट्राइकोडर्मा और माइकोराइजा देने का नतीजा आप देख सकते हैं कि वही मैंने दिया था तब जाके बचा, और मैंने इसमें इस प्लांट में मैं नहीं दिया था तो इसमें जो है डाइबैक लेना चालू किया, कुछ हमसे गलती हुआ, ओवर वाटरिंग हो गया, इसके वजह से है। तो ये कॉन्सेप्ट थी और ये क्लियर हो गया। ये, ये इस तरह से चीज़ें जो है आप ये कर सकते हैं। पीएच मेंटेन रखना बहुत ज़रूरी है, वही वेस्ट डिकम्पोजर के पानी से मैं करवा रहा हूँ वो चीज़, ताकि बैक्टीरिया को डेवलप किया जा सके। और फीडिंग जो है जब तक इस तरह से नोड एक्टिव नहीं हो तब तक खाना खाएगा नहीं, पत्ती फोटोसिंथेसिस करती है, खाना बनाता है, खाता है। तो इस तरह की चीज़ें हैं फ्रेंड्स। तो आई होप कि वीडियो समझ में आई होगी। वीडियो पसंद है जरूर लाइक सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय फ्रेंड्स।